तो क्या आपको पता है कि जो अभी आप ये फ्रेम देख रहे हो मेरे इस वीडियो में, इसमें जो बुक शेल्फ है वो भी नकली है। यहाँ पे जो नीचे आर्टिफिशियल फ्लावर रखा हुआ है वो तक नकली है। इवन जो इधर आप लैम्प देख रहे हो वो भी आर्टिफिशियल है। ये जो आप अभी आप फ्रेम देख रहे हो ना, ये एक्चुअल फ्रेम है जो सिर्फ एक ब्लू वॉल है जिसके अगेंस्ट हम शूट कर रहे हैं। और ये जो सारी चीज़ें मैंने इस फ्रेम में ऐड करी हैं, this is using an AI tool. तो इस वीडियो में मैं आपको एक ट्यूटोरियल देने वाला हूँ कि कैसे आप अपने होम स्टूडियो को एक बहुत बढ़िया कुछ इस तरीके का artificial intelligence को यूज करके सेटअप बना सकते हो। कैसे करना है, क्या प्रोसीजर है, लेट्स गेट स्टार्टेड। तो जैसे अभी आपने देखा, मैं घर बैठे बैठे एक बेसिक से सेटअप में काफ़ी इंटरेस्टिंग चीज़ें मैंने अपने आसपास ऐड करी। तो सॉफ्टवेयर का नाम है adobe firefly, जो कि रिसेंटली आया है, जहां पे अब आप जनरेटिव टूल का बेनिफिट यूज करके सारी चीज़ें कर सकते हो। तो सबसे पहली चीज़, आपको एक एडिटिंग सॉफ्टवेयर चाहिए वीडियो के लिए। हम प्रीमियर प्रो यूज़ करते हैं, आप F C P, Filmora, V N editor जो भी यूज़ करते हो आप उसमें यूज़ कर सकते हो। तो यहाँ पे जैसे आप देखोगे, मैंने वीडियो जो शूट करी थी यहाँ पे इंपोर्ट कर ली है। अब यहाँ पे आप एक कोई भी फ्रेम ले लो जहाँ पे आपका मैक्सिमम हाथ स्ट्रेच्ड आउट है, because हम नहीं चाहते कि हाथ कट आउट हो जाए। तो मान लेते हैं ये मुझे एक फ्रेम मिल रहा है, तो मैं क्या करूँगा, इसका एक स्क्रीनशॉट ले लूँगा। स्क्रीनशॉट क्यों? बिकॉज इसी फोटो को हम आगे एआई के लिए यूज़ करने वाले हैं। अब इस स्क्रीनशॉट को हम लेके चलेंगे adobe firefly, बट उससे पहले मैं आपको कुछ चीज़ें बता दूं। जब आप ये वीडियो शूट करने वाले हो ना, जैसे जो मैंने पहला वाला सेगमेंट किया था, कुछ चीज़ें आपको ध्यान रखनी पड़ेंगी। सबसे पहला है लाइटिंग। मान लेते हैं आप जैसे इस सेटअप में आप देखोगे जो लाइट है वो इस डायरेक्शन से आ रही है। अब ये नहीं हो सकता कि मैं एआई की मदद से यहाँ पे एक विंडो डाल दूं जहां मैं ये दिखाऊं कि भाई यहाँ से लाइट आ रही है, जबकि आप देखोगे मेरे फेस पे इस साइड पे शेडो है। तो अगर मुझे विंडो ऐड करनी है मैं इस डायरेक्शन में करूंगा as compare to this one. तो आपको ना प्री विजुअलाइज करना बहुत ज़रूरी है। तो आपको पहले नोट्स बनाने पड़ेंगे कि आपको किस तरीके का फ्रेम बनाना है, उस हिसाब से आपको अपनी लाइटिंग सेटअप करनी पड़ेगी। और लास्ट तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है कि मान लेते हैं मैंने सोचा है कि अपने लेफ्ट साइड में मुझे एक बुक शेल्फ ऐड करनी है, तो मुझे उतना गैप देना पड़ेगा। ये ना हो कि मैं अपना फ्रेम ही ऐसा बनाऊं कि इधर जगह ही नहीं बची और फिर मैं बाद में वो एडिटिंग में ना कर पाऊँ। तो ये कुछ चीज़ें जो आपको ध्यान देनी है। अब हम चलते हैं adobe firefly पे और देखते हैं कि कैसे हम ये जनरेट कर सकते हैं एआई की मदद से। तो आपको सिंपली गूगल पे जाना है और adobe firefly सर्च करोगे, आपको इस तरीके की ये वेबसाइट मिल जाएगी। बीटा वर्जन है तो अभी भी there is a lot of scope for improvement, but anyways जैसे ही आप नीचे जाओगे ना, सेकंड ऑप्शन आपको मिल जाएगा generative fill का। यहाँ पे आपको जनरेट पे क्लिक करना है। सिंपली आपको अपलोड इमेज का ऑप्शन मिलेगा। तो अब जो हमने स्क्रीनशॉट लिया था ना, वो हमें यहाँ पे अपलोड करना है। अब अपलोड करने के बाद इस तरीके से काफ़ी सिंपल सा यूजर इंटरफेस आपको दिखेगा। ऐड बाय डिफॉल्ट सेलेक्टेड होता है, आप सब्ट्रैक्ट भी कर सकते हो। ब्रश सेटिंग्स भी हैं, तो मान लेते हैं मुझे ब्रश का साइज इंक्रीज या डिक्रीज करना है तो वो आप इधर से कर सकते हो। ब्रश हार्डनेस एडजस्ट हो सकती है, इवन ब्रश की ओपेसिटी आपको कितना रखना है वो भी आप चेंज कर सकते हो। तो अभी के लिए मान लेते हैं ब्रश साइज हम अराउंड फिफ्टी परसेंट ही रखेंगे। और एक और बहुत बढ़िया चीज़ है, अगर आपको सिर्फ सीधे से बैकग्राउंड पूरा सेलेक्ट करना है ना, सिंपली आप बैकग्राउंड पे क्लिक करो और ये ऑटोमेटिकली पूरे बैकग्राउंड को सेलेक्ट कर लेगा इस तरीके से। तो just to show you guys, मान लेते हैं मुझे अपना पूरा बैकग्राउंड ही चेंज करना है। मैं चाहता हूँ कि यहाँ पे एक येलो वॉल आ जाए, ठीक है। तो येलो वॉल लिख के देखते हैं और जनरेट पे क्लिक करते हैं, लेट्स सी द मैजिक की क्या होता है। ओके, तो इस तरीके से हमारे पास चार ऑप्शंस आ चुके हैं। यहाँ पे एक बढ़िया चीज़ है कि इसने थोड़ा सा मिक्स एंड मैच कॉन्ट्रास्ट वाला बैकड्रॉप दिया है। ऑल्दो जो चेयर थी, स्टूल था जिसमें बैठा हुआ था वो गायब कर दिया, बट स्टिल अगर आप देखोगे ये भी अपने आप में काफ़ी सही है। और बढ़िया चीज़ मुझे लगी कि कहीं कहीं इमेजेस में ना शेडो भी ऐड करके दे रहा है जो देखने में एक्चुअली काफ़ी प्रोफेशनल आउटपुट लगता है। तो इस तरीके से इस दीवार के आगे मैं अपीयर हो सकता हूँ और ऐसी वीडियो शूट कर सकता हूँ। तो एनीवेज यहाँ पे दो ऊपर ना आपको आधे आधे कुछ पोस्टर्स से मेरे यहाँ जो लगे हैं वो दिखेंगे। तो एक बार सेलेक्ट करते हैं इनको और देखते हैं कि क्या एडोबी इसको ऑटोमेटिकली रिमूव कर पाता है। तो यहाँ पे मैं इस तरीके से ना जितने भी एरिया हैं, इवन साइड में जो इंटेंशनली मैंने चेंज थोड़ी इंक्लूड करी थी, इसको यहाँ पे सेलेक्ट कर लेते हैं और एक बार जनरेट पे क्लिक करते हैं और देखते हैं कि क्या इसको ऑटोमेटिकली गायब कर सकता है या नहीं। तो इस तरीके से ना आपको बेसिकली चार ये ऑप्शंस देता है। तो पहली ऑप्शन तो सही नहीं लगी मुझे, साइड में पता नहीं कुछ ग्रीन से कलर का आ रहा है, बट सेकंड, थर्ड और फोर्थ ऑप्शन बहुत सही है बिकॉज एक्चुअली ये जो साइड में चेन थी और जो थोड़ा सा प्लांट दिख रहा था वो इसने पूरा गायब कर दिया है। तो ये सब करने के बाद आप कीप पे जैसे क्लिक करोगे वो आपका इफेक्ट अप्लाई हो जाएगा। ऊपर इस वाले पोस्टर को भी मैं एक बार हटा देता हूँ सो that एक प्लेन बैकड्रॉप हमें ब्लू कलर का मिल जाए। तो अब जब हमारे पास एक प्रॉपर प्लेन ब्लू कलर का बैकड्रॉप बन चुका है, अब मैं इसके ऊपर कुछ भी एलिमेंट्स ऐड कर सकता हूँ। तो मान लेते हैं कि यहाँ राइट साइड में सबसे पहले एक बुक शेल्फ ऐड करते हैं। तो बुक शेल्फ के लिए आपको एक अंदाज़ा लेके ना इस तरीके से एरिया को सेलेक्ट करना पड़ेगा और ब्रश करना पड़ेगा। तो मान लेते हैं इतना एरिया मैं डेडिकेट करना चाहता हूँ बुक शेल्फ के लिए, तो यहाँ पे हम लिख देते हैं बुक शेल्फ और आपको सिर्फ सीधा जनरेट पे क्लिक करना है। तो अराउंड 15 से 30 सेकंड लेता है और आपको ये चार रिजल्ट्स दे देता है। ओके, तो यहाँ पे अब कुछ रिजल्ट्स आए हैं, एक बार देखते हैं कि इन चारों में से कुछ अच्छा लग रहा है नहीं लग रहा। पहला जो है ऑप्शन मुझे थोड़ा आर्टिफिशियल लग रहा है, सेकेंड ऑप्शन भी अच्छा है, ये थोड़ा नेचुरल है, थर्ड बहुत आर्टिफिशियल है, फोर्थ भी ओके है, बट आई थिंक ये जो सेकंड वाला ऑप्शन है इसको हम रख सकते हैं। पर इस सॉफ्टवेयर में एक चीज़ बढ़िया है कि यहाँ पे मोर का ऑप्शन मिलता है, जहाँ अगर आप क्लिक करोगे तो बेसिकली और ऑप्शंस थोड़े जनरेट करके आपको देता है। तो और देखते हैं कि चार ऑप्शंस हमारे पास क्या हैं। तो यहाँ पे चार और ऑप्शंस हमारे पास आ चुकी हैं, जिसमें से मुझे लास्ट वाला थोड़ा सही लग रहा है, तो मे बी हम ये या पहला वाला रख लेते हैं, ये थोड़ा वाइट कलर है तो अच्छा थीम के साथ थोड़ा बढ़िया जा रहा है। अब यहाँ नीचे की तरफ मैं क्या करूँगा, इतना सा एरिया सेलेक्ट कर लेते हैं और मैं यहाँ पे टाइप कर दूंगा इंडोर प्लांट, बिकॉज थोड़ा सा इंडोर वाला वाइब क्रिएट करना है। तो यहाँ पे मैं इंडोर प्लांट जनरेट कर दूंगा। और यहाँ पे हमें अगेन कुछ चार ऑप्शंस मिल चुकी हैं, जिनमें से ये वाला थोड़ा सही लग रहा है। आई थिंक जो थर्ड ऑप्शन है it is a good option, जो कोने में है, थोड़ा वाइट उसका बेस भी है तो वाइट वाले थीम के साथ हमारा जा रहा है। लास्ट में मैं क्या करता हूँ, दूसरी साइड पे जो अपोजिट साइड है जहाँ मैंने बोला था कि हमें लैंप ऐड करना है, तो मान लेते हैं मुझे थोड़ा हाइट वाला लैंप चाहिए, तो इतना एरिया हम सेलेक्ट कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैं इतना एरिया थोड़ा सा सेलेक्ट कर लूँगा लैंप के लिए, थोड़ा हाइट वाला लैंप लेंगे और यहाँ पे मैं टाइप कर दूंगा लैंप एंड जनरेट। तो यहाँ पे मुझे कम से कम पाँच सात मिनट लगे एक आइडियल लैंप सेलेक्ट करने में। लैंप जब मैंने लिखा कुछ बढ़िया रिजल्ट नहीं मिला, तो मैंने विंटेज लैंप सर्च किया और यहाँ मुझे कुछ बढ़िया ऑप्शंस मिले। एक ये भी अच्छा ऑप्शन है, इवन मुझे सेकेंड ऑप्शन भी बढ़िया लगा, but I will go with the first option. तो यहाँ पे भी करने के बाद मैं कीप पे क्लिक कर दूंगा। तो इस तरीके से अब ये फाइनल हमारा एक फ्रेम जनरेट हो चुका है। तो अब मैं क्या करूंगा, इसको सिंपली यहाँ डाउनलोड पे क्लिक करूंगा और जैसे ही आप डाउनलोड पे क्लिक करोगे ना, ये आपको बोलेगा कि क्योंकि ये आपको फ्री में करके दे रहा है तो बेसिकली एक वाटर मार्क डाल देगा आपको, तो आप कंटिन्यू क्लिक कर सकते हो और बेसिकली आपको एक वाटर मार्क के साथ फोटो दे देगा। अब उस फोटो को हम लेके चलते हैं प्रीमियर प्रो पे। अब जैसे आप प्रीमियर प्रो पे आते हो ना, किसी भी एडिटिंग सॉफ्टवेयर में आपको मेक श्योर करना है जो आपकी ये फोटो है ना वो आपको वीडियो वाली जो लेयर है उसके ऊपर रखनी है। क्यों, वो मैं आपको रीज़न बताता हूँ। तो मान लेते हैं फोटो जितनी मेरी वीडियो जाएगी ना उतनी लेंथ तक मैं इस फोटो को स्ट्रेच कर दूंगा। नेक्स्ट और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ इस वीडियो का है मास्किंग। मास्किंग से ही हम एक्चुअल मोशन क्रिएट कर पाएंगे। तो अब आपको फोटो वाली लेयर को सेलेक्ट करना है, ठीक है। लेफ्ट साइड में एक ओपेसिटी का ड्रॉप डाउन रहता है जहां आपको तीन ऑप्शन मिलेंगे, एलिप्टिकल, स्क्वायर और पेन। वो आपके ऊपर है आप कैसे सिलेक्शन करना चाहते हो। मैं सिंपल सा तरीका बताता हूँ आपको। यहाँ पे फोर पॉइंट पॉलीगन या जो रेक्टेंगल वाला ऑप्शन है वो आपको ले लेना है। सबसे पहली चीज़ आपको इन्वर्टेड वाला जो ऑप्शन है ना इसको चेक कर देना। अब जो भी आप सिलेक्शन करोगे ना वो सिर्फ उसके जो हम सिलेक्शन करेंगे उसके बाहर का जो एरिया है वो रिटेन्ड रहेगा। तो मान लेते हैं मुझे यहाँ से अपनी जो नीचे वाली लाइन है इसको मैं इतना सेलेक्ट कर दूंगा और बेसिकली ये जो भी आप सिलेक्शन करोगे ना वो उन उन पॉइंट तक होगा जहाँ पे आपका मूवमेंट होने वाला है। तो मान लेते हैं इतना मेरा एरिया सेलेक्ट हो गया। अब सिंपली मैं क्या करूँगा, देखो अगर मैं वीडियो को प्ले करता हूँ तो इस तरीके से अब जो भी मेरा मोशन है वो उसी एरिया के बीच में हो रहा है और बाहर की जो मेरी जो भी फ्रेम है वो एज it is ही रहेगा। तो एक और चीज़ यहाँ पे जो आप कर सकते हो वो है मास्क फेदरिंग करना बहुत ज़रूरी है, because एकदम से आप कट लगाओगे ना तो थोड़ा ऑड लगेगा। तो यहाँ पे मान लेते हैं हम फेदरिंग लेते हैं और फेदरिंग को आप अराउंड, मैं जो प्रेफर करता हूँ that is around hundred के आसपास मैं इस सिचुएशन में कर रहा हूँ, बट डिपेंडिंग ऑन सिचुएशन आप कर सकते हो। तो अब आप देखो मैं इस वीडियो को प्ले कर रहा हूँ और यहाँ पे आप क्लियरली देख सकते हो कि मैं इस प्रॉपर पूरे सेटअप में बैठा हूँ और इस तरीके से वीडियो बना रहा हूँ। और यही आप भी कर सकते हो एआई की हेल्प से। आप जो भी चीज़ें ऐड करना चाहते हो, थोड़ा सा टाइम लगेगा, आधा एक घंटा, बट स्टिल आप सोचो घर में बैठे बैठे एक सिंपल सी प्लेन दीवार पे, चाहे वाइट दीवार भी हो, उसके अगेंस्ट भी आप वीडियो बना के बहुत अलग अलग एलिमेंट्स ऐड कर सकते हो। तो ये था एक छोटा और इजी सा ट्यूटोरियल जो आप भी यूज़ कर सकते हो। फ्री टू यूज़ एप्लीकेशन है adobe firefly एंड यहाँ पे आप जाके अपनी क्रिएटिविटी दिखा सकते हो। So that's it. I hope ये वीडियो आपको हेल्प करेगा as a beginner YouTuber, as a content creator. तो अगर ये वीडियो हेल्पफुल लगी नीचे लाइक कर देना, कमेंट करके ज़रूर बताना। I will see you in the next video. तब तक take care and keep clicking.